हेलो दोस्तों, तो आशा करता हूँ आप लोग बहुत मस्त होंगे, अभी अच्छी तरह से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे और जो विज्ञान है उसको बहुत अच्छे तरह से समझ रहे होंगे, उसका आनंद ले रहे होंगे, उसका लुत्फ उठा रहे होंगे, ठीक है। तो ये जो विज्ञान है ज़्यादा प्रेशर लेके नहीं पढ़ना चाहिए। क्या ज़्यादा प्रेशर लेके नहीं पढ़ना चाहिए? जो भी चीज़ आप देखते हैं अगल बगल उसमें कुछ ढूंढने का कोशिश कीजिए, उसको चीज़ों को ऑब्जर्व करने का कोशिश कीजिए, कैसे वो प्रक्रिया कर रहा है, ठीक है, किस तरह से जनन कर रहा है, वो करके आप देखिए, प्रक्रिया कीजिए। <clears throat> तो chapter 8 हम पढ़ रहे थे, तो chapter 8 में हम 2.3 जो है chapter 8 का वो पॉइंट को हम पढ़ने वाले हैं। इसमें क्या है, पुनरुद्भवन, ठीक है, पुनरुदु पुनरुद्भवन, ठीक है, इसको बोलते हैं पुनर्जनन, मतलब फिर से जनन होना, ठीक है। तो ये कहता क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं कि पूर्ण रूपेण विभेदित जीवों में अपने कायिक भाग से नए जीव के निर्माण की क्षमता होती है। जितने भी पूर्ण रूपेण विभेदित जीव जो होते हैं वो अपने कायिक भाव से नए जीव का निर्माण कर सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए, ये एक जीव, विभेदित जीव है, ये अपना कोई भी भाग से नया जीव का निर्माण कर सकता है। जैसे कि ये देखिए, ये एक जीव है, अभी इसको जैसे काट दिया गया है, ठीक है, यहाँ से काट दिया गया है। आगे क्या हुआ, काटने के बाद देखिए ये ये वाला जो भाग था, हिस्सा था, ये फिर से इस रूप ले लिया, यही यही चीज़ का रूप ले लिया, ठीक है, फिर से इसका रूप ले रहा है। यहाँ पे देख रहे हैं आप, यहाँ पे देखिए पूर्ण रूपेण ये रूप ले लिया वापस इसका, ठीक है। इसमें ये क्षमता होता है इस तरह का जीव में, ठीक है। मतलब कहने का मतलब क्या हुआ कि अर्थात यदि किसी कारणवश जीव क्षत विक्षत हो जाता है अथवा कुछ टुकड़ों में टूट जाता है तो इसके अनेक टुकड़े वृद्धि कर नए जीव में विकसित हो जाते हैं। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि जब ऐसा जीव जो होता है ये कैसे हो टूट गया, ठीक है, मान लीजिए गलती से ये टूट गया, इसको मिटा दे रहे हैं, बढ़िया से हम बता रहे हैं। देखिए गलती से मान लीजिए कि टूट फूट गया कुछ से, ये देखिए पहले ऐसा था, ये टूट के तीन टुकड़ा में बटा गया, मान लीजिए कि तीन टुकड़ा या फिर एक ही टुकड़ा में रहेगा, दो टुकड़ा में हो जाएगा, टूट गया तो ये टूटल का जो जीवा रहेगा ना, ये नया जीव बना लेगा। कैसा बना लेगा, ऐसे ही एकदम सेम टू सेम बना लेगा, फोटो कॉपी हो जाता है। यहाँ पे देखिए सेम टू सेम एकदम बना दिया, ठीक है, कहने का यही मतलब होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बीच वाला भी बन गया, ठीक है, ये बना, फिर ये बन गया बीच वाला, फिर ये वाला नीचे वाला भी ये बना, फिर ये बन गया, ठीक है। तो ऐसा जीव जो होते हैं ना, उसमें क्षमता होता है अपने आप को विकसित करने का, मतलब टूटियो गया था वो विकसित कर लेगा। लेकिन हम लोग आदमी में ऐसा नहीं होता है, आदमी के हाथ काट दीजिए तो नहीं, फिर से आदमी नहीं बनता है, ठीक है। मान लीजिए एगो आदमी है, ऐसे है, ठीक है, इसका हाथवा काट दीजिएगा इसे, तो आदमी को मान लीजिए ऐसे दिखेगा, हाथवा काटने के बाद ऐसा रहेगा, ठीक है, एगो हाथवा काट दीजिएगा तो, तो जो हाथवा यहाँ जो बचा ये वाला थोड़ी ना आदमी के रूप लेगा, नहीं लेगा, आदमी के साथ नहीं होता है। इसका उदाहरण क्या होता है वो देखते हैं। उदाहरणतः हाइड्रा तथा प्लेनेरिया, ठीक है, हाइड्रा तथा प्लेनेरिया जैसे सरल प्राणियों को यदि कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा विकसित होकर पूर्ण जीव का निर्माण कर देते हैं। देखिए ये सवाल पूछा जा सकता है कि कोई भी ऐसा जीव का नाम बताइए जो पुनर्जनन करता है। मतलब क्या हुआ, कोई ऐसा जीव का नाम बताए, उसको अगर काट दीजिएगा छोटा छोटा टुकड़ा में तो वो फिर से वही जीव का धारण रूप धारण कर लेगा। मतलब ये जो जीव था देखिए इसको काटा गया तो फिर से वही जीव बन गया, टुकड़ा टुकड़ा किया गया तो, ठीक है। तो उदाहरण में कौन कौन सा है, हाइड्रा और प्लेनेरिया, ठीक है, ये उदाहरण है। ये लोग क्या करते हैं, जहां भी आप हाइड्रा देखेगा उसको काट के चेक कीजिएगा ऐसा होता है कि नहीं, तुरंत ऐसा नहीं होता है, टाइम लगता है इसको होने में, ठीक है। ऐसा हुआ तो फिर ये कटा, फिर ये धीरे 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 देखिए बन रहा है, फिर बनते बनते ये रूप ले लेगा, ठीक है। तो इसको आप सोचिएगा कि काट देंगे खत्म हो जाएगा, लेकिन नहीं, ये फिर से अपना पुनर् ये जनन हो जाता है इसका, ठीक है। <clears throat> यह पुनरुद्भवन कहलाता है, ठीक है। इसी को हम पुनरुद्भवन बोल सकते हैं या फिर पुनर्जनन कह सकते हैं, ठीक है। चित्र 8.3 में ये जो दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है। पुनर्जनन विशिष्ट कोशिकाओं द्वारा संपादित होता है, ठीक है। इन कोशिकाओं के क्रम प्रसरण से अनेक कोशिकाएं बन जाती हैं। कोशिकाओं के इस समूह से परिवर्तन के दौरान विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं में उत्तक बनते हैं, ठीक है। तो ये जो है पुनर्जनन में क्या होता है कि जैसे ये बहुत अलग अलग तरह के कोशिकाओं से संपादित रहता है, ठीक है। विशिष्ट प्रकार का एक इसमें अलग तरह का विशिष्ट प्रकार का कोशिका होता है, उससे संपादित रहता है, ठीक है। और फिर क्या होता है, जब इसको टूट तोड़ा जाता है चाहे कुछ किया जाता है, ठीक है, तो <clears throat> उसके उस समय अनेक अनेक प्रकार की कोशिकाएं बनने लगती है, ठीक है। कोशिकाएं बनते हैं, उत्तक बनते हैं, ठीक है। तो इससे पुनः ये ये जीव का निर्माण करता है, समझ समझ रहे हैं। यह परिवर्तन बहुत व्यवस्थित रूप से रूप एवं क्रम से होता है, जिसे परिवर्धन कहते हैं, ठीक है। आपसे अगर पूछ जा पूछ दिया जाएगा कि what is परिवर्धन किसे कहते हैं, तो ये जो प्रक्रिया होता है, परिवर्धन का परिभाषा पूछा जाएगा तो परिवर्धन का परिभाषा में क्या होता है कि पुनर्जनन होता है किसी भी जीव का, मतलब क्या हुआ कि उसको तोड़ दीजिएगा, ठीक है। तोड़ने के बाद मान लीजिए कि फिर से फिर से जीव का निर्माण कर रहा है, तोड़ने पहले तो तोड़ दिए, टूट गया, फिर ये ऐसा टूट गया, ठीक है। और फिर से ये जीव बन रहा है तो क्या होता है कि इसमें विशिष्ट प्रकार का कोशिका होता है, वो फिर से अलग अलग तरह का कोशिका बनाता है, ऐसा कोशिका बनाता है, फिर उत्तक बनाता है कि ताकि ये फिर से ये जीव बन सके, ठीक है। मान लीजिए टुकड़वा हुआ, ये टुकड़वा में टुकड़वा टूटने के बाद फिर से कोशिका बनने लगता है, उत्तक बनने लगता है, वो बनते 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 एकदम पुनः इसी जीव में परिवर्तन हो जाता है, ये जीव बना देता है, ठीक है।
तो इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, परिवर्धन कहते हैं। जो भी क्रम होता है इसमें, जो भी प्रक्रिया होता है उसको हम क्या बोलते हैं, परिवर्धन बोलते हैं। परंतु पुनर्जनन के जनन जनन के समान नहीं है। इसका मुख्य कारण यह है कि प्रत्येक जीव किसी भी भाग को काटकर सामान्यतः तथा नया जीव उत्पन्न नहीं होता। हाँ, तो इसको हम लोग जनन नहीं कह सकते हैं। क्यों नहीं कह सकते हैं? ये जनन के समान नहीं है, क्योंकि देखिए धरती में बहुत सारा जीव है, ये हाइड्रा हो गया एक, तो ये तो ठीक है, इसको तोड़ेंगे काटेंगे तो फिर से वो बना लेगा, लेकिन बहुत सारे जीव हैं जो ऐसा नहीं कर सकते हैं। जैसे कि सांप को काट दीजिएगा, सांप है वो, एक दो टुकड़ा कर दीजिएगा यहाँ से, तो फिर से ये सांप नहीं बनेगा दोनों टुकड़ा, ठीक है। आदमी को हम जैसा बताएं यहाँ पे, आदमी मान लीजिए इसे है, इसका एगो हथवा काट दिए तो ये हथवा काटे इसे ऐसे दिखेगा ना हाथ काटने के बाद, तो फिर से आदमी नहीं बनेगा, जो हथवा कटा है ये आदमी नहीं बनेगा, ठीक है। इसीलिए इसको जनन नहीं कहा जा सकता, ठीक है। और नया जो ये है उत्पन्न नहीं होगा, नया जीव उत्पन्न नहीं होगा, सिंपल सा बात है, यही है, यही इसको, यही पुनर्जनन है, ठीक है। अब समझते हैं मुकुलन क्या है, ठीक है। फिर एनसीईआरटी को देखिए, इसको पढ़ना है लाइन बाय लाइन पढ़े, बहुत अच्छा से समझाता है। देखिए, हाइड्रा जैसे कुछ प्राणी पुनर्जनन की क्षमता वाली कोशिकाओं का उपयोग मुकुलन के लिए करते हैं। तो देखिए, हाइड्रा एक क्या है, जीव है, तो हाइड्रा में बहुत सारे ऐसे कोशिकाएं होते हैं, विशिष्ट कोशिकाएं होते हैं जिनमें पुनर्जनन करने का क्षमता होता है। मतलब उसे सिर्फ पुनर्जन्म कर लेगा, मतलब काटियो दीजिएगा हाइड्रा के, उकर में इतना विशिष्ट प्रकार का कोशिका होता है, वो लोग फिर से वो हाइड्रा बना देगा, ठीक है, टुकड़वे को, मतलब वहाँ पे फिर से कोशिका बनने लगता है, उत्तक बनने लगता है, और उसको क्या बना देता है, हाइड्रा बना देता है फिर से, ठीक है। हाइड्रा में कोशिकाओं के नियमित विभाजन के कारण एक स्थान पर उभार विकसित हो जाता है। यह उभार मुकुलन वृद्धि करता हुआ इन्हें जीव में बदल जाता है, ठीक है, तथा पुनः विकसित होकर जनक से अलग हो होकर स्वतंत्र जीव बन जाता है, ठीक है। देखिए, ये मान लीजिए कि हाइड्रा है, तो ये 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 वाला देखिए कि हाइड्रा है, क्या हुआ कि इतना विकसित होता है, कोशिका का विकसित होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें इतना विशिष्ट प्रकार का कोशिका पाया जाता है जिसकी वजह से और कोशिकाएं विकसित हो, विकसित होती हैं, तो कहीं कहीं पे उभार आ जाता है। देखिए यहाँ पे ये हाइड्रा है, पहले यहाँ पे धीरे धीरे उभार आना शुरू हुआ, फिर यहाँ देखिए ऐसे बना लिया, ऐसे बना लिया, उभार बन गया, फिर यहाँ पे देखिए ये पूरा एकदम ऐसा ही सेम टू सेम बना दिया एकदम, ठीक है। ये वाला जैसे पहले जैसे था ये वाला, यही वाला सेम टू सेम बन गया। अब क्या करेगा, ये धीरे धीरे ये वाला टूट जाएगा, ठीक है, ये टूट के अलग हो जाएगा इससे, ये अलग होगा तो ये एक नया जीव बन जाएगा, ठीक है। तो यही इसी को बोलते हैं मुकुलन, ठीक है। तो यहाँ पे चित्र पे दिया हुआ है मुकुलन, ठीक है। अगली कक्षा में हम पढ़े हैं कायिक प्रवर्धन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी इतना था, मुकुलन के बारे में पढ़ना था, ठीक है। धन्यवाद।